नमस्कार, आप देख रहे हैं the Raaj Rathore show और मैं हूँ Advocate Raaj Rathore. दोस्तों, आज भी हमारे देश में बहुत ही कम लोग वसीयत करते हैं और इस वजह से ही हमारे देश में प्रॉपर्टी संबंधित विवाद बहुत ज़्यादा हैं। आपको हर दूसरे तीसरे घर में कोई न कोई प्रॉपर्टी संबंधित विवाद देखने को मिल ही जाएगा। शायद इसकी वजह है लोगों में वसीयत संबंधी जानकारी नहीं होना या वसीयत संबंधी जानकारी है वो सही नहीं होना। लोगों को ऐसा लगता है कि पता नहीं कितना खर्चा आएगा वसीयत करने में और कैसे होगी और ये सब। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वसीयत के बारे में बहुत सी ज़रूरी बातें, तो आइए देखते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि वसीयत कौन कर सकता है और वसीयत करने की क्या योग्यता होनी चाहिए। तो दोस्तों, वसीयतकर्ता की योग्यता की बात करें तो भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम 1925 में वसीयत संबंधी योग्यताओं का वर्णन किया गया है। इस एक्ट के सेक्शन 59 में बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो 18 साल से ज़्यादा का है और स्वस्थ चित्त यानी साउंड माइंड है, वो अपनी अर्जित की हुई प्रॉपर्टी यानी खुद की कमाई हुई प्रॉपर्टी की वसीयत कर सकता है। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि वो अपनी पैतृक संपत्ति की वसीयत नहीं कर सकता है। वसीयत करने के लिए आपको कोई बहुत ज़्यादा कागजी कार्रवाई की आवश्यकता नहीं होती है। आप अपनी वसीयत किसी सिंपल पेपर पर भी लिख सकते हैं। इसके लिए ना तो कोई एफिडेविट चाहिए होता है ना कुछ और चाहिए होता है, बस आपको चाहिए एक सिंपल पेपर। और उस सिंपल पेपर पर कोई स्पेशल परफॉर्मा का भी आवश्यकता नहीं होती है। आप सिंपल अपने शब्दों में, साफ-साफ शब्दों में जिसको, जिसके नाम आप वसीयत करना चाहते हैं उसके नाम वसीयत लिख सकते हैं। लेकिन शर्त यहाँ पर यह है कि ऐसी वसीयत लिखने के लिए आपको साफ-साफ शब्दों में लिखना होता है कि आप एक्चुअल में कहना क्या चाहते हैं। अब आपके मन में सवाल ये हो सकता है कि क्या वसीयत का रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी होता है क्या? तो फ्रेंड्स, इसका जवाब है वसीयत का रजिस्ट्रेशन करवाना कोई ज़रूरी नहीं होता है। बिना रजिस्ट्रेशन की हुई वसीयत भी वैलिड है। लेकिन अगर मैं आपको कानूनी तौर पे सलाह दूं तो ये कहूँगा कि हमेशा जब आप वसीयत करें तो उसका रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवा लीजिए, क्योंकि रजिस्टर्ड वसीयत को जब कोर्ट में कोई चैलेंज करता है तो उसकी वैलिडिटी पर कोई भी सवाल नहीं उठा सकता है और वो एकदम आपके जिसके नाम आपने वसीयत की है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन जो वसीयत रजिस्टर्ड नहीं होती हैं, हालांकि वो भी एक वैलिड वसीयत है, लेकिन उसके ऊपर जो है कानूनी दाव पेच खेले जा सकते हैं, उसकी वैलिडिटी को चैलेंज किया जा सकता है। इसलिए वसीयत को रजिस्ट्रेशन, रजिस्टर्ड करवाना ज़रूरी होता है। तो फ्यूचर में जब भी आप कोई वसीयत करें तो उसका रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवा लीजिए। रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको कोई ज़्यादा वो करने की ज़रूरत नहीं होती है। रजिस्ट्रेशन सिंपल सी फ़ीस पे करके आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, अब आपके मन में एक सवाल ये हो सकता है कि आखिर वसीयत क्यों कराए, वसीयत की ज़रूरत कहाँ है?
तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि वसीयत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हर व्यक्ति को अपनी प्रॉपर्टी की वसीयत करवानी चाहिए। सोचिए, अगर कोई एक व्यक्ति है जिसके पास काफ़ी अच्छी खासी प्रॉपर्टी है, स्वअर्जित यानी खुद की कमाई हुई अच्छी खासी प्रॉपर्टी है और उसके दो तीन बेटे हैं, अगर वो व्यक्ति बिना वसीयत कराए उसकी डेथ हो जाती है तो उस प्रॉपर्टी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है तो उसके चारों बेटों में ज़रूर इसके रिलेटेड जो है विवाद होगा। तो इससे अच्छा यह है कि जो व्यक्ति पहले जिन अपने ज़िंदा रहते हुए ही अपनी प्रॉपर्टी को अपने हिसाब से अपने बेटों में या जिसको वो चाहे वो दे सकता है, इसलिए वसीयत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। Thank you so much for watching.